मेरे विडियो जो सारे वो डिलीट कर दो किसको क्या कदा चलेगा केस में कभी रोजा रखता भी था नहीं भी रखता था तुम लग तो घर वाले हैं तुम लग तो क्या तुम कदा सब चलेगा हूँ जो करें हाई फ्रेंट सलाम नमस्के वालकम बाक तुद चैनल करता हूं मैं हमारे अपने चैनल पर यह व्लॉग शुरू करने के पहले यार मैं आपको जो रमजान महिना उसकी धेर-धेर-धेर सारी मुबारिक बात देना चाहता हूं और इस पावन महिने में मैंने कुछ दिशन लिया यह मेरा बच्चो मारा जाहिए तर मेरे साथ जो मुझे बोल रहा है कि डैडी गोद मेलो ठीके चलो आओ एक मिनट हां सबको नमस्ते बोलो सलाम बोलो सलाम एक्चली मैंने पहले भी एक बार एक दिन का रोजा रखा था टूथा लगन में मेरे एक दोस्ता अरीफ अंजम ख और जो कोई भी मेरे चैनल पर नहा है उनकी इंफोर्मेशन के लिए बता दू कि मैं नवी मुमे में रहता हूँ और मैं कॉल सेंटर में काम करता हूँ मेरे नाइट शिफ्ट रहती है तो आज जो नाइट शिफ्ट थी 5.30 तक थी मेरे कुछ मुस्लिम फ्रेंड्स है उनने और मैंने साथ में बटके सेरी की 4.30 के पहले जो भी खाना था जो भी पीना था खा भी लिया लेकिन मैंने ये एक ही बार किया था तो मुझे इन सब की आदत नहीं है तो क्या होता है जब कभी मैं ये सारी चीज़े करने की कोशिश करता हूँ तो कुछ बाड़ी फॉल अब मेरी एक आदत है मैं रोज घर पे गए गए काम पे से नीचे स्टेस पर बेटता हूँ और थोड़ा पानी पीता हूँ तो ये जो पानी है बॉटल में उसकी कुर्बानी यही दिनी पड़ेगी वरना कई मैं भूल जाओ मुझे यादी ना रहे कि मैंने रोजा रखा और पीलू तो गड़बड हो जाएगी तो ये पानी फिलाल डाल देते है यहां रोजा रखा है तो एक अलग सी खुशी महसुस हो रही हूँ मुझे पता नहीं क्यू मतलब एक अलग सा इस लग रहा कि कुछ फेस्टिवल है को त्योहार सेलिबरेट कर रह हूं है और बस तो करता हो मेरा आज तो बारा करने का सकता हूं मैं क्या कर तो मेरा आज भी वही करने को जी कर रहा है substan ऑलना योगा पानी पीता ऑलना में पीना लोटी अरू ने का स्फ टोकिश हूं मैं बढारे मंटें पेज़ए आपना शूच्छरां लॉभा तब मैरे फैमली को बता हूँगा कि मैने एक दिम का रोजा रॉजा रॉजा रॉजाँ मैं देखनाँ कि उनका र्याक्शिन क्या होता है? तो साथ बने रही है शीजे मेरे शाइब से नहीं वे नहीं, आज अन्याने ब्रेड ने कुछ नहीं मेर ले कुछ मत बना रहाई है रहाई है कट बता तो नाने के बाद भार में याद रखना नहीं किया रोजहीं का कुछ हो सकता रोजही को है रोजही जा कि पकड़ा Crist Cup तेरे को क्यों ऐसा लगताो कि शबीर है हाँ एक बार तो पकड़ा था मैंने है रोजा ही पकड़ा है मैंने आज एक दिन का स्रिफ रोजा पकड़ा है हाँ असत माद मन जाला है नहीं डारेक्ट शाम्पू दरगा में खाऊंगा नमाज होगे रहो इसे करूंगा सब उलो के साथ मैं और उसके बाद फिर उधर ही कि मैंने रोजा रखा था एक बार तो उसने पकड़ लिए और उसको पता है कि मैं इन सब चीजों के तरफ जादा अट्राक्टेड हूँ तो उसको मेरी आद हमनों के शादी को तीन साल हो गया और उसने मुझे फिर पकड़ लिया और सारे प्लान का तहस मैस हो गया मुझे कर रियाक्शन क्याप्चर करना था इक चीज आज ऐसी हो रही है घर में रोज जब भी भी कुछ खाने के लिए बनता है तो मुझे उतनी खुश्बू या उतना वो क्रेविंग नहीं होता आज जब भी भी कुछ बन रहा है तो एक अले की खुश्बू और प्यास तो इतनी जब भी जब भी जब जब लगी है बट इट सोके में अकेला नहीं हो पूरी दुनिया में जो मैंने तो एक दिन के लिए रोजा रख़्ा है लोग तो पूरा महीना रोजा रखते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन लोग के पास ना इफतारी ना ही सहरी के समय पेड़ बर क अगर आप नए है मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब करो नीचे जो प्यारा सा लाल बटन है उससे तोड़ दो आज रोजा रखा है तो कुछ टिप्स मेरी वाइफ ने भी दिये मुझे के रोजा कैसे रखना चाहिए और क्या-क्या करना चाहिए क्या-क्या नहीं करना चाहि अगर दोपेर के पूरी नाइट शिफ्ट करने के बाद से जोड़ा गुंटे की बाद से बीफ़ तो में एकशिए चीज कर्ति अधारह प्यास के सब्सक्राएब और दYबह दोशाया आई सोचा था आधा उनन बोलों सब्सक्राइब और वहाँ प्रापर व्लॉग नहीं कर्रहें जो कुछ माने जिपंग में उत्रीकर सब्सक्राईब मैं बस आप लोगों को बता रहो अभी हो सका तो थोड़ा सो जाओंगा और शाम को क्या करने वाला आपको बता देता हूं या तो मैं घर पे इफ्तारी कर सकता हूं या तो दुसरा अप्शन है हमारे यहाँ पर दरगा घंसली दरगा वहाँ पर उन्हों के साथ जो नमास होती अब देखते हैं दोनों में से होता क्या है तो अभी हो रहे है दोपेर के 3.45 और सोने की बहुत कोशिश की मैंने लेकिन मुझे नीग बिल्कुल नहीं आई भूक से ज्यादा प्यास लग रही है यह जो मेरा बच्चु महाराज टकलू शाकल सोया था ऐसी सो जाता मस्ती करक नीचे कर भूक मेरां रहा है यह मतलब घ़ल यह कर दों और अच एक बात बहुत अजीव हो रही है बच्चु महाराज है यह भी कमेशे नेडी खार ऻेखो जैसेह समीत mutta पानी भी पी रहा है तो बोलता है पानी पी ओ तो अभी हो रहे है यार चे बच कर दस मिनिट और अभी अब लोग जा रहे है दर्गा और अब चलते है और ना टाइम हो जाएगा तो सब गड़बर हो जाएगा लेस्ट मोड़ फिलाल मैं वजू करने वाला हूँ मुझे करेक्ट प्रोसीजर पता नहीं है लेकिन ये जरूरी होता है अंदर जाने से पहले इसलिए मैं कर रहा हूँ वैसे तो इंसान का दिल साफ होना चाहिए व्लॉग कर पांगो ने कर पांगो मुझे शोर नहीं है लेकिन जाम वाफा मे सब्सक्राइब करते हैं वालकम बाक तो दे चैनल फ्रेंज बहुत बहुत शुक्री आप सभी लोगों का यहां तक बने रहने के लिए जो चीज मैंने कल सोची थी मैंने एक्शन डाला और फाइनली वो चीज मैंने सक्सेस्फुली कर दी यह मैंने जो जो चीज़े मैंने सोची थी मैं रोजा रुखंगा तो यह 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 चीज़े करूंगा वह सारी चीज़े मैंने की इफ्तारी वगिरा की और उसके बाद मैं नमाज में गया और जैसे आप लोगों ने देखा मैंने मेरे तरफ से जितना हो सकता था करने की वह कोशि इसा लगा है मेरा व्लॉग मैंने पहली बार कुछ ऐसा किया मैं बैसिकली यह सारी चीजे नहीं करता बट मेरे दिमाग में आया कि मुझे एक दिन का रोजा रखना और फिर मैंने सूचा कि रोजा रखना है तो चलो यार व्लॉग भी करते जो मैं सोचता हूँ वो लोगों को मेरे व्लॉग के तुरू बताया जाए कि दुनिया में मेरे सबसे सिर्फ एक ही मजब है वो है इनसानियत और यह सारी चीजे जैसे गंपती रम्दान इसने बनी है कि लोग एक साथ जुड़े एक साथ आए एक साथ सेलिब्रेट करें ऐसा नहीं कि मैंने कुछ चीज चुप करता रहोंगा तो टेंशन लेने का फूलन लाइफ जीने का बाबाए टेक केर